यह है हमारे पास Bolt Drift Plus Smart Watch और यह आता है Bluetooth कालिंग के साथ में लेकिन मैं आपको इस वीडियो में इसका कोई फीचर या इसके एक्स नहीं बताने वाला हूँ इस वीडियो में हम इसका करने वाले Water Drop Test क्योंकि देखिए इसमें Bluetooth कालिंग के साथ में आता है तो इसमें साइड में एक स्टिकर दिया गया है जो बहुत लोग यह कहते कि इस इस स्पेकर के वज़ा से यह स्मार्ट वाच है वह waterproof नहीं है मतलब कि fully waterproof नहीं है इसमें अंदर पानी चला जाता है सचाई क्या दोस्तों आज हम इस वीडियो में चेक करेंगे कि इसमें जो है कि पानी अंदर जाता है या नहीं जाता है हम इसका करेंगे water drop test वो भी सिर्फ पानी में डालके निकाल नहीं लेंगे गाइस इसको हम पानी में डालके 10 मिनाट तक छोड़ने वाले हैं सो अगर आप भी एक smart watch purchase करना चाहते हो लेकिन आप confusion में हो कि Bluetooth smart watch purchase करें या simple smart watch क्योंकि waterproof की आपको problem आ रही है यहां पर हमारे पास साइड में पानी रखा गया है अब हम इस smart watch को इसमें डालेंगे और देखते हैं यहां नहीं जाता है तो लेट्स श्टार्ट दफ विज़ों हमने यहां पर एक प्लास्टिक के box में पानी भर रखा है और यह रहा हमारा stop watch और यह रहा watch चलिए अब इस box में इस watch को डालते हैं और stop watch को on करते हैं और देखते हैं कि 10 मिनट तक यह watch survive कर पाता है या नहीं कर पाता है और यह countdown सुरो गया और हम डाल देते हैं इसको पानी में और यह पूरा अंदर पानी में चला गया अब 10 मिनट तक हम छोड़ेंगे इसको यहां पर stop watch पर लगा के चली अब 10 मिनट बाद निकालते हैं watch को और फिर देखते हैं कि यह watch सही तरीके से काम करता है या नहीं करता है करता है करता है करता है करता है करता है तो गाइस दस मिनट हमारा यहां पर कंप्लीट होने वाला है आदे मिनट का और टाइम बचा है चलिए आदा मिनट वह भी वेट कर लेते हैं फिर watch को निकालते हैं और चेक करते हैं कि वाच प्रापर वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है दस मिनट हमारा कंप्लीट हो चुका है आप इसी स्मार्ट वाच में देख सकते हो दस मिनट हमारा कंप्लीट हो चुका है दस मिनट से जादा ही हो रहा है चलिए अब वाच को निकालते हैं और देखते हैं कि यह वाच प्रापर वर्क कर रहा है और नहीं कर रहा है अभी आप देख सकते हैं वाच का डिस्प्ले भी पूरा जल रहा है अभी थ्वाच पानी डिस्प्ले से अटा लेते हैं इसमें मु आते वाप कर रहा है आप से अब जब आ सहाल gonna class भान के वाज़न से जो इसका स्क्रीन एट उसनेते उन्हा पर उसके तो तो सके इसको पर कर लेते हैं इसका प्रांधेस कर लेते हैं ताक्कि आप लोग को क्लियर दिख सके तो अभी देख सकते हैं स्क्रीण वह क्रेंम है यह कुछ भी प्राप्लम Caleb Jeb वोगण सब्सक्र यह घगए ब्लुक्रिन प्रापर वर्क करा है कुछ भी प्रापलम इसमें नहीं हुआ है यह जि猜ुत सब्सक्राइब सेंसर देख बिलुकल और कंपल Simmons के मैं आपको भी दिक्कत नहीं हुआ है यह बिल्कुल प्रापर तरीके से वर्क कर आ है इसके अंदर भी पानी नहीं गया है यह जो है कि ब्लोटूथ कालिंग स्मार्ट वाज था इसमें साइड में स्पीकर विदे रखा है तो इसी का डाउग था कि स्पीकर के वज़ा से वाज के अंदर पानी अंदर जाएगा या नहीं जाएगा तो अमने इसको प्रूप कर दिया है अमने 10 मिनट तक पानी में इस वाज को रखा है तो इससे क्लियर हो गया कि यह जो आच है पूरी तरीके से वाटर पूफ है इसमें अंदर पानी नहीं जाएगा चाहे आप कितने भी देर तक को पानी में रखो सो आई होप गाइस यह वीडियो आपको काफी ज़्यादा हेल्प मिलाओगा अगर आप एक स्मार्ट वाच पर्चिस करना चाहते हो तो ब्लुथूथ कालिंग स्मार्ट वाच डेफिनेटली ले सकते हो यह भी 100 परसेंट जो एकी वाटर प्रूफ होता है आपको यह वीडियो अच्छा लागा होगा वीडियो अच्छा लागा तो लाइक कर देना ऐसे ही अच्छी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इंस्टागाम पर भी मुझे आप फालो कर सकते हो इंस्टागम का यूजर नेम आपको स्क्रीन पर दिख ज लेना तो चले मिलता है किसी और ऐसी नेक्स वीडियों तब तक लिए बाइब